So hello guys, welcome back to another video. तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे बिट्स एच डी एग्ज़ाम के बारे में।
और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूँ कि अनअकैडमी पे हो रहा है डेली स्कॉलरशिप टेस्ट। जो भी लोग GATE 2023 या 2024 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं उन्हें ज़रूर देना चाहिए, क्योंकि जब आप इस टेस्ट में पार्टिसिपेट करोगे, जिस हिसाब से आप मार्क्स स्कोर करोगे उस हिसाब से आपको जो है स्कॉलरशिप मिलेगी। ये टेस्ट को आप कुछ ही आसान स्टेप्स में अनअकैडमी के ऐप पे फ्री ऑफ कॉस्ट अटेंड कर सकते हो। It is a highly recommended test, so go and attempt it now. Also मैं ये भी बता दूँ कि सेकेंड ऑफ मार्च से अनअकैडमी के नए बैचेस जो हैं वो स्टार्ट हो रहे हैं for the GATE 2023 and GATE 2024। जब भी आप प्रिपरेशन कर रहे होते हो तो सबसे ज़्यादा जो मुश्किल बात होती है वो होती है आपके डाउट्स की रिजॉल्विंग की। यहाँ पे आपको ऐसे टीचर्स पढ़ाएँगे जिनके पास 15 प्लस ईयर्स का एक्सपीरियंस है, जिससे कि आपके डाउट सॉल्विंग पैटर्न्स को भी काफ़ी ज़्यादा मदद मिलने वाली है। और सबसे अच्छी बात, ये जो बैचेस हैं वो बाइलिंगुअल हैं, मतलब ये दोनों ही भाषाओं में, हिंदी और इंग्लिश में हैं। और इन बैचेस में आप एनरोल हो सकते हो using my code US10 for ten percent off. और सारी डिटेल्स जो हैं आप स्क्रीन पे देख सकते हो for the different different batches. Also इसके बाद भी अगर आपको कोई भी डाउट रहता है तो आप दिए गए नंबर पे ज़रूर कॉल करो और जो भी आपके डाउट्स हैं वो जल्दी से जल्दी क्लियर करके इन बैचेस में जल्दी से जल्दी एनरोल हो जाइए।
तो अभी तो इसका नोटिफिकेशन नहीं रिलीज़ हुआ है, लेकिन टेंटेटिव डेट्स दिए हैं कि फर्स्ट वीक ऑफ अप्रैल से ऑनलाइन एप्लीकेशन पोर्टल स्टार्ट हो जाएगा। लास्ट डेट जो होगी सेकेंड वीक ऑफ मई तक रहेगी। फिर आपको स्लॉट बुक करना होगा कि आपको कब एग्ज़ाम देना है, कौन सी डेट को। हॉल टिकट मई में आएगा और एग्ज़ाम जो होगा जून में होगा और रिजल्ट्स भी जून में स्टार्ट हो गए, काउंसलिंग स्टार्ट हो जाएगी। तो ये अभी टेंटेटिव डेट है, अभी नोटिफिकेशन नहीं आया, लेकिन जिन लोगों का अभी GATE का एग्ज़ाम ज़्यादा अच्छा नहीं गया है, मैं कहूँगा उनके लिए काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है। अभी से इसके लिए तैयारी कर लीजिए, क्योंकि एग्ज़ाम जो है वो जून में होने वाला है, तो काफ़ी सारा टाइम है आपके पास। अगर GATE देने से पहले कुछ सब्जेक्ट्स रह गए थे या कोई कमी हो गई GATE में या उतना अच्छा नहीं जा पाया एग्ज़ाम जितना देर अच्छा जाना चाहिए था, तो ये एक वंडरफुल अपॉर्चुनिटी है। बिट्स के पैकेज से तो हम सभी वाकिफ़ हैं कि बिट्स कितना ज़्यादा अच्छा इंस्टीट्यूट है, वहाँ पे कितना अच्छा पैकेज लगता है और रिसर्च अपॉर्चुनिटीज़ भी कितनी ज़्यादा है। तो मैं कहूँगा बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। तो जिन लोगों का भी GATE का एग्ज़ाम ज़्यादा अच्छा नहीं जा पाया है वो लोग इसको ज़रूर कंसिडर करें। तो इस वीडियो में बता देता हूँ कि बिट्स का एग्ज़ाम आखिर होता कैसा है। तो बिट्स में अगर आपने एम टेक GATE क्लियर किया है तो, तो आपको एग्ज़ाम देने की ज़रूरत नहीं है। अगर नहीं किया है तो आपको ये एग्ज़ाम देना पड़ेगा।
और जो एग्ज़ाम होगा उसमें दो पेपर होते हैं, जो पेपर वन होगा और पेपर टू होगा। और दोनों ही पेपर जो होते हैं वो एमसीक्यू टाइप होते हैं। और इनमें क्या होता है कि दो सेक्शन होते हैं। पहला सेक्शन होता है कोर मैथमेटिक्स का और इंग्लिश होती है, लैंग्वेज और लॉजिकल रीजनिंग होती है। ठीक है, तो ये दो सेक्शन होते हैं जिसमें इंग्लिश और लॉजिकल रीजनिंग एक सेक्शन में होती है और मैथमेटिक्स एक सेक्शन में होती है। और हर सेक्शन में जो होगा वो फिफ्टीन क्वेश्चन रहते हैं और टाइम ड्यूरेशन जो है वो है फोर्टी फाइव मिनट्स। और इस पेपर में क्या होता है कि निगेटिव मार्किंग भी होती है और हर रॉन्ग आंसर पे निगेटिव वन हो जाएगा आपका। ये तो रहा paper one. And then paper two में क्या होता है, पेपर टू जो होता है वो सब्जेक्ट स्पेसिफिक होता है, मतलब जिस सब्जेक्ट के लिए आप दे रहे हो। फॉर एग्जांपल अगर कंप्यूटर साइंस का दे रहे हो तो कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग से रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे और सिलेबस होता है वो आप देख सकते हो वेबसाइट पे, और लगभग लगभग जो होता है वो गेट जैसा ही सिलेबस होता है। इसमें ये जो पेपर टू होगा ये फॉर वन हंड्रेड फाइव मिनट होगा और टोटल जो ड्यूरेशन जो हो जाएगी वो हो जाएगी वन फिफ्टी मिनट्स। एंड ये भी एमसीक्यू टाइप होगा और इसमें जो होगा सेवेंटी क्वेश्चंस होंगे और negative marking same, negative marking जो होगी इसमें वो सेम माइनस वन होगा for each wrong answer. So इस तरीके से बिट्स का एग्ज़ाम जो होगा वो कंक्लूड होगा। तो मैं कहूँगा कि बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है, अभी से आप लोग को प्रिपेयर करना चाहिए ताकि बाद में कोई कमी ना रह जाए, क्योंकि फर्स्ट अप्रैल से इसका नोटिफिकेशन आ जाएगा और जून में एग्ज़ाम हो जाएगा। तो अभी भी स्टार्ट करेंगे तो काफ़ी समय है, तो गो फॉर it.